सबी को नमस्कार मेरा नाम संजेक खुमार गनपती राटोर सरकार्य है स्कुल बाचन हटी मागडी तहसिल रामनगर जिल्ला से आया हूँ सबी को इस इपाडशाला में स्वागत करते हुए तो बच्चों सबसे पहले में आपको एक क्रिया कलाब दुआरा हम इस क्लास को प्रारम करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्रिया कलाब दिया जा रहा है बच्चों आप अपना नोटबुक और नोटबुक निकालिए और लिख लिजे इसे हिंदुओं का पवित्र धर्मगरंद कोन सा है बताए हाँ सही कहा आपने रामायन और महाभारत समझगे ना आपको अगला क्रिया कलाब देखेंगे देखिए यहाँ पर कुछ नाम दिया गया है और उन नामों को आप क्या करना चाहिए यहाँ पर महाभारत और रामायन के कुछ पात्र पर यहाँ पर है आप लोग इसे जो चुन चुन कर वहाँ लिखना जो पात्र महाभारत के आते हैं महाभारत में लिखना है जो रामायन के हैं रामायन में लिखना चाहिए तो देखिए आप अपना दुरतराष्ट महाभारत का पात्र है तो देखिए आगे एक दशरत है दशरत महाभारत या रामायन हाँ सही कहा दशरत रामायन में आते है तो पांडुराज हाँ पांडुराज महाभारत का पात्र है और राम राम देखिए हाँ शबाश बच्चों आपने सही बताया रामायन में राम आते है और आगला है धर्मराज धर्मराज अच्छा धर्मराज महाभारत का एक पात्र है उसके बाद दुर्योधन दुर्योधन बताईए हाँ दुर्योधन भी एक महाभारत का एक पात्र है और आगे हैं लक्षमन, हाँ लक्षमन रामायन में आते हैं भिम, हाँ चा भिम महाभारत में आते हैं सुमित्रा रामायन में भरत रामायन में अर्जुन? हाँ हाँ बताव बताव हाँ महाभारत में आते हैं सही का आपने उसी तरह सीता सीताल आप लोगों को तो पता है सीता रामायन में आते हैं या महाभारत में सीता तो रामायन के हैं कुंती महाभारत शकुरी महाभारत कौशल्या बताए बताए कौशल्या हाँ रामायन और बिश्म महाभारत, रावन रामायन, मंतरा रामायन अच्छा बच्चों आप लोगों ने महाभारत और रामायन के जो आने वाले पात्रों के बारे में आप क्रिया कलाप में भाग लिया है आप अच्छी तर से लिख लिजे याद रहना चाहिए कि महाभारत में जो पात राते हैं और रामायन में कुन सा है आज जो हम आपको लोगों को पाट पड़ाने जा रहा हूँ यहाँ एक एकांकी है भीम और राक्षयस इस एकांकी का नाम क्या है भीम और राक्षयस इस एकांकी के रश्णाकार है विश्णू प्रबाकरजी तो हम सबसे पहले विश्णू प्रबाकरजी की परिचे देख लेंगे मकडे इवट तुनाओ मार्त हेर वन्त वंदू नाट का भीमाव राक्षज यह भीमाव राक्षज कांकी एनन बरदोर यार यह कांकी इंदरे एक अंक के नाटक को हम क्या कहते हैं यह कांकी कहते हैं तो इस एकांकी के रचनागार है विष्णो प्रभाकरजी इसे कांखी के रशनागार कोन है विश्णो प्रभाकरजी तो देखें हम सबसे पहले वश्णो प्रभाकरजी का परशे देख लेंगे विश्णो प्रभाकरजी का जन्म सन 1912 को उत्तर प्रदेश के मेरापूर जिल्ले के मजफ्पनगर में हुआ था और विश्णो प्रबाकरजी के प्रकाशा और परचाईयां उचा परवत गहरा सागर मा का बेटा इंसान और अन्य एकांकी अशोक तता अन्य एकांकी मा बाप आदे ये सब विष्णू प्रभाकरजि की एकांकी संगर है और उनकी जीवनी है आवारामसीहा विष्णू प्रभाकरजी की जीवनी कोशी है आवारामसीहा. आवर उपन्यास, उपन्यास अंदरे कन्यडदल्ली कादंबर्यन थेलते मुखल, उपन्यास अंदरे कन्यडदल्ली कादंबर्यन थेलतेवी, आवरु बरदंथ कादंबरिगोल याव्याव पान्दरे, अर्दनारिश्वर, तटके बंदन, निशिकांत, स्वप्नमयी, अदा की कचहरी इदो विश्णु प्रबाकर और कादम लेगलू कहानी संग रहा धर्ती अब भी घुम रही है मेरी प्रिय कहानियां संगर्ष के बाद आदी और अन्द तो देखे बच्चों अब तक हमने विश्णु प्रबाकर जी का जो एक परचे देख लिया है तो मैं आपको इस पाट का आशे बताता हूँ इस पाट का आशे क्या है इस एकांकी का आशे का है यहाँ एक पौरानिक एकांकी है भीम और राक्षस एक पौरानिक एकांकी है भीम के द्वारा भकासुर का वद इस एकांकी का कतासार है पड़ी मक्ला इद वंदु पवराणिक वादंध वंदु नाटबक है इदु चिक्क नाटबक है इन नाटक दल凌त नरकोत भिऊनगे थेगतेर भीमनिंद भकासुरन वदे याग udahनुदु 9 इस एकांगी का कतासार येने पांदरे धानवता पर मानवता के जीएदू धानवरू थानवर राक्षेसरू राक्षेसरें दा मानवरू गयद्दि दन्न तोरस्कोड़ते वी आवर अच्छाई के सामने भूराई की हार अन्दरे वल्ले तना यंदिगो कोडा उली तदे केट्टद्दू शाष्रत्वागी सत्थोक्त दे केट्टद्दू उली हो दिल्ला अन्वदन्न ये एकांकी वंदू संदेशवनन हेलत दे मैं इसी वक्त पर कबीर्दास जी की एक वाणी कहना चाताऊं नानों इदे संदर पदल्ली कबीर्दास रवरो वंद अत्युत्तमवादन ताऊंनों मातन हलिदे भूराजो देकन चला भूरान मिलिया कोई दिल्ल खोजा अपना मुझसा भूरान कोई नोडे मक्टल कबीर्दास रवर हेळतरे क्याट्ट दन्न हुटुक्ता होदे अन्थे क्याट्टव्यक्ति गळनन हुटुक्ता होदे यल्ल्ली उकुडा नननक्यट्ट्व्यक्ती सिग्धी इल्ला कोउनेगे दिल्ल कोजा आपना नन्नरूद Kirby κलिकी नोडिदे वंदु बेरल अवर तोरसितरें, नालकु बेरलु नम्म तोरसितरें, हे, मदलु नीनु सुधारिस्टुको, पैले तुम अच्चे बनो, जो तुमारी मन मेजो भुराई हे, उस भुराई को निकाल्डो, तुम्प सवगसादं तमातिन हे दरें, कवरवर पांडव दायात्ते कन्नेडदली हेलतीरें, दायातिगलु, कवरवरु मत्तु पांडवरु दायातिगलागिदरु, दुरुतराष्ट्रावर घांदारिके 101 पुत्रु थे, दुरुतराष्ट्रा मत्तु घांदारिके 100 वंदु जना मक्लेदरु, पांडु राज की मुर्तिके बाद वन मेरहे, कुंति येवं पांडु पुत्रोंको बिश्म पिता महनी हस्तिनापूर लाकर कौर ववर पांडुओं दोनोंको विद्याभ्यास करवाया परंतु दुरुयो दनको हमेशा पांडुओं पर इश्याकी भावनाती नोडि मक्ला पांडु राज सत्त नंतर कुंति मत्तु पांडु पुत्ररों वनदल्ली वासवागिद्रू आद आद नंतर बिश्म पिता महा एन मार्तारे क्याकियावनोने हस्तिनापूर लेकराये पांड कुंती मत्तु पांडु पुत्ररनन हस्तिना पुरु के करकोण बंदरू करकोण बंतक्षना कवरवर जती यल्ली अवरन्न कूडा विध्या ब्यासमन नीडिदरू अधार नंत्रा लेकिन परंतु आधरे दुर्योधन यावागलिद्रो पांडवरंद्विगे द्वेशवन्न साधस्ताईद्धा उसके बाद दुर्योधन अपने मामा शकुन्य के साथ मिलकर पांडवों को नाश करने के लिए शड़यंत रचा वारनावत में चलने वाले जुलुष में भागलेने के लिए पांडवों को दुरुतराष्ट की और से भेजने की प्रबंद्ध किया वारनावत में पहले ही मोम से भवन निर्मान करके वही ठरने की भी किया गय था आउर रातो रात्वा भवन आख्से भस्म होने की योजनाबी बनाई गईती नोड़ी दुर्योधन्नी क्या किया उड़ु मक्ला दुर्योधन तन्न मामनादंता शकुनिय जोत्तेगे सेरी पांडवरन्न हेगा दुरु माड़ी नाशमाडवी कंथेली उन्दु शड़यंत्र रच्ने मारत्ताने आ शड़यंत्रत मूलका पांडवरन्न वरणावत एन्न वंथा प्रदेशिदल्ली एनिदे जुलूस जुलूस अंदरेनो मेरवनिगे जात्री दे निदे ज़ना मंत्री विधूरको मालों होगया दुरियोधन मत्तु शकुनी माड़ी दन्ता योजने किसे मालूम होता है इदुर को मालूम हो जाता है उन्होंने पाणडवों को इस घटना से बचाने की एक सुरंग मार्ग बनवाया उस महलको आगलगवाया आवर सब लोगोंने समझाकी कोंती आवर उनके पुत्र इस दुर्गाट्णामे माले गये अवग हेगाधरों माडे इदुर अवरन्ना कापाडवेकं थिली सुरंग मार्गलि में गुप्त मार्ग सिया आकर भटटक्ते रहे बाधवे सव एक चक्री नगरिक वापोँचे यह था इस कता का संदर्प तो आएए बच्चों हम इस एकांकी में आने वाले पात्रों के नाम हम देखेंगे इस एकांकी के आने में पात्रों के नाम है पहला पात्र है ब्राह्मन यह घर का मालिक है और दूसरा पात्र है ब्रामनी, ब्रामन की पत्नी, और तीसरा है कुंती भीम की माता, चवता पात्र है भीम कुंती का पूत्र, और इसमें आने वाला और एक पात्र है भकासूर, यानि कि भकासूर एक राक्षस्ता, इस भीम और राक्षस एकां की में आने वाली पांच पात रहे उसके साथ इस मुयाने वली ब्रामन की बेटी आती है और भकासुर के दो सहचर भी आते हैं तो देखे बच्चों आज हम एक आंखी को हम देखेंगे पहला दुष्य मंच पर एक मकान की आंगन का दुष्य गरीब ब्रामन का घर है सभी रो रहे है चारो और उदासी चाया हुआ है जब परदा उटे ही उरते ही पता चलता है तो देखे बचों आफ इस चित्र में देखते है कि इस चित्र का दुष्य हमें देखते ही पता चलता है कि सबूदाशी की भाना वहां पर घटी हुई है पलाद्रश ब्रामनी रोकर मैं कहती हूं तुम मुझे जाने दो बच्चे तो अब बड़े हो गये हैं उन्हें संबालने में कोई कटिनाई नहीं होगी ब्रामन नहीं नहीं तू कैसे जा सकती है तू चली जाएगी तो घर म में क्या रहेगा बच्चे अबी इतने बड़े कहा है फिर बेटी का विवाभी करना है नहीं मैं ही जाओंगी ब्रामनी अलता है तरे ना नहीं हेलते ने ना निके होग के विड़ी आवर अन्न साको दके निमिगी आवदे कष्टा आगो दिल्ला आवाग ब्रामन अलतने इ इल्ला मही जाओंगा अंदरे ना ने होगते नी ब्रामनी अलतरे अजी तुम कैसे जाओगे तुम चले गए तो घर का सहारा ही चला जाएगा नहीं मही जाओंगी री नी भेकता ने होगती रा नी होग बिट्रे मनी आशरी ने होदा गाकत दे इल्ला मही जाओंगा ना ने मा न तुम जाओगी और न पिताजी को जाने दोगी मैं जाओगी अमा निनगु होगा कड़सला अपनिगु कड़सला ना ने होगते नि मगल मा तर न केली तक्षना मा कहती है मेरे रहते मेरे बच्चे मरने को जाए भगवान मैंने ऐसा क्या पाप किया है जोर जोर से रोती है हयो नान बद किद्दू नन्न मगल साई बेके हयो देवरे नान यंता पाप वन्न माडित देने ब्रामनी जब बोलती है तबी सहसा बार से कुंती और भीम वहाँ पर आते है भीम आते कहता है क्या बात है तुम सब क्यों रो रहे हो बात भीम कहता है कहा जाना है तुमें क्या इपद्द आपड़ी यल हो बेकु निमगे येन कश्टा बंदी दे बाद में कुंती कहते हरे भाई हुआ क्या कुछ बताओ अन्ना ये नहीं तो ये नादर हेली कोई नहीं बोलता उसी तरसी रोते रोते रहते है हाँ हाँ रोना बंद करके बात बताओ ब्रामन बात क्या है मेरा भाग्य फूट गया इससे कहता रहा चल इस एक चक्र नगरी को छोड़ कर कही ओर चले पर यहां तो यही की मिट्टी में ऐसा रम गई की जाने का नाम नहीं लेती मेरा तो बोलावा आ गया ब्रामन हेलताने ये नंत हेली निमगे नन्न हने वरने केठो बिटी दे इवडिके हेता इद्दे इए एक चक्र नगरी यली नाम ओ इरोध बेडा आन्त आदरे इवोड़ नन मात खेल तला इस मिट्टी में आइस्थी मील गई मिट्टी यंदरे मन्नू अंदरे इए एक चक्र नगर नव बांधविया अस्ट्री युळू आ मन्नी नगरी बर्त बिट्टी दिल्ला पांदरे इए उरन बिट्टे होगो क्या उरडिये लिल्ला येन माडली ना नगर करे बंदी दे येन माडली कुंति कहते है कहा से बुलावा आ गया कुछ बतावो तो तुम्हे क्या दुख्य हम कुछ नको जरूर करेंगे ऐन रप्प ऐन अय तं मा यल्ली न करे बंदी दे निमगे निव येना अधर हेळित्त ताने नम गोट्ता गवोदू येन दुख्यागि दे लिए Wanna वह येनाधर निमगे सहायवन आढल भूदू ब्रामन कहता है, हाई बहन, तुम हमारे अतिती हो, अतिती को अपने दुख से दुखी नहीं करना चाये, ये नंती हेल्ली सहुदरी, नीव नम्म अतिती गळु, बाद कुंती कहती है, अच्चा, तुम ना बताऊ, मैं अपनी बेटी से पुछती हू, बेटी से, हाँ बेटी, बतावो तो क्या बात है? ना नन मगल के क jednak कियेते नी हाँ मगले ये न महेलू नी नाद रहे? वा सुनथे ही ब्रामनी कहेती ही अजी बता क्यों नई देते ये परदेसी है उस राक्षिस की कहा निका ईने क्या पता? याकरी याकरी निवहेलता इल्ला पापाई वरों प्रदेसीगळू प्रदेसी का मतलब होत्ताई प्रदेसी मतलब पव. अन्दर दुसरे पर उरिंद बंधा इनत करिततरे पुचेश यान करितरे तो उन्होड़ी मक्ला यह परदेसी है उस राक्षेस कुछे कहानि की इनसे क्यापता. अवर परदेसिगलू, अंदर परवूरिंद बंदवरू, पापा, इवर गेनु गोत्तू, आ राक्षिसन कते, री हेल बिड़री, हाँ, हम लोग उसे बक कहते हैं, वैसे उसका पूराना भकासूर है, हाँ, ना वेल्ला अवननन भकान्त करितेवि, अवन पूनह सरू भकासू ओहो, भकासूर, फिर वहां क्या करता है, भी महरताने, आहा, भकासूर ना, हाँ, गादरवन येन मारताने, ब्राम, करता क्या, इस नगरी की रक्षा करता है, येन अपा मारताने, उनो, इन नगर दा रक्षने मारताने, कुंती कहती है, राक्षस रक्षा करता है, तो तुम तुम रोते क्यूं हो, क्या वहाँ जा रहा है, तुम या तुम से कुछ अपराध हो गया है, ये नो राक्षे सा रक्षने मारता निये, आउन रक्षने मारता निव्या कालता ही दिरा, ये नी गाउन येलो होकता ही दाना, अत्वा निम्मिंद ये नादरो अपराध वागि द भीम तुम पहले आ बुजा रहे हो ऐसा कोन राक्षे साए जो नगरी की रक्षा करता है क्या यहां कोई राजा नहीं है यह नपा नीवेन वगठ ठेड़ता इदरला अनता यार राक्षे सिनिदाने इले यह नगरत रक्षने न मारताने यह नो इले यार राजनी लवे बेटा मैं तुम्हे सब कहानी बताता हूँ यह नगरी का राजा बड़ा दुर्बल है बस गद्धी पर बैटना जानता है उसको दबाकर बक असली राजा बन बैटा है वही अब हमारी रक्षा करता है मगो नीन यल्ला हिळते नी इनगरत राजा बहल दुर्बल ना गिद्धाने उसे दबाकर अवनन तुलिदू निजवाद राजा इन भकासूर नाग बिट्टिदाने फिर वहाँ आपसे कुछ बदले में मांगता होगा हाँ ये गारता ही तो आउन रक्षने मारताने अदर बदलागी निम्मिने नादर खेलता है रबोधू ब्रामन हाँ बेटा भकासूर हम सब लोगों की रखवाली करता है और उसके बदले में हमसे एक गाड़ी अन्द दो भई से और एक मनुष लेता है हाँ दुमगो भकासूरा नम्मेलर रक्षने मारताने अदर बदलागी आउनु नम्मिन्द वंदु गाड़ी अन्ना यरडू यम्मे वब्ब मनुष नंत देगुत कोड़ताने तो देखे बच्चों एकांकी कैसी थी तो देखे इस एकांकी में आये हुए कुछ नए उसका अर्थ है मुसिभत अधने खन्यट दल्ली आपत्तों तेहे तेवी पहलिया बुजाना अंदर घुमाव फिराव की बात करना अंदरे वगटी नमातू रकवाली अंदरे पहरेदारी कावलगारा बारी अंदरे क्रमवारस्तिती अत्वा सरदी सालू भूगतना अंदर जेल्ना अनुभविसू उजाडना अंदरे बरबाद करना क्रेंड दल्ली नाशमाडू हालू माडू अजीव अंदरे विच्चित्रां सब्र अंदरे सहनसीलत क्रेंडधललस सहने अंथिली करितेवी उतावल आंधरे जल्द भाजी अंदरे आथूरा इकांखी केंप्रम्म कमश नान मदले ही दिन आपको मैंने पहले कहा चुका हूं गुप्त मार से पांड़ों ने अपनी प्राण बचा कर वन की ओर प्रस्तान करते ये का चक्रिन अगर पहुंचते हैं वहां एक ब्रामन के घर के एक भाग में वेबी ब्रामनों की तरहा वेश बदल कर भिक्षाटन करते करके जीवन बिताने लगे तो देखें वहां पर मैंने कहा आपको एक भवन को आग से जल लगाया गया था तो देखें आप इस चित्र में देख रहे हैं भवन को आग लगाया बाद में पांड़ों ने जंगल की वर निकल पड़े हैं उस एक चक नगर के राजा बहु नगर के सब लोगोने मिलकर बारी भानली है नोडि आ नगर अध राजा भाळ दुर्बला नाग इरत्तने मक्ला अवाग आवरेल्ला उरीन जना सेर्कोंडियेन माड़त्तर पांदर उन्दु सरिदी सालों इवत्तु निम्मने उन्दु गाडि तुम्प अन्ना यारिड यम् इदे भकासुरेन माड़त्तर इड़ी एक चक्र जननेरिक यल्ला आतंकभी मोड़ुस्पट्र इरताने कुल्लोद होडेद माड़ता इरताने आवाग सुमारु 40 वर्षों से सुमारु 40 वत्तु वर्ष्य गलिन्द आवरु यल्ला उन्न हींसे माड़ता इरताने अध कागि जब जिसकी बारी आती है तब वही यह सब सामान ले जाना पड़ता है यार सरदी बर्त दो आग परती वबरु कुड इविल्ला सामान वन्न तगेद कोंट होब्यकागत दे नोड़ी मक्लम मुंदे एक दिम ब्रामन की बारी आई तो ब्रामन उनकी पत्नी और बचे सब रोर हेते वंदु दिना ब्रामन ना उन्दु सरदी बंदाग आवर मने यल्ली आवने हेंटी मक्लु यल्ला अलताईर तरे आज कोन अहार ले जाए आप भक्का सुनिर यार अहार दम तेगेद कोण होगत आरे अन्ता आलताईर वंता संद्र बदल्ली अवाग जब उनकी आवास रोते जो आवास सुनुकर कुंति आवर भीम उनके घर आते हैं कुंति मत्तु भीम आवर मनिक बंद केल तरे येना इतु या कलताई दरा येन कष्टाई तु निमगे अलुद की कारण येनू नीव येना आदर हेलेत ताने नंगे गोत्ता कोदू अन्थिरदाग आवर हेलेत तरे स्वामी निव अतिति गलू अतिति गलीगे नाव येन्दु कोड़ दुखों निरबर्दू अब अगर कुद्धिर तरे क्यों ऐसा क्यों कह रहे हों क्योंकि अतिति होतो क्या अगर आप बताएंगे तो मैं कुछ हल करने की सोचूंगी या आपके दुखों को धूर करने की कोशिश करेंगे तो करेंगे एह कहते हुए आदार नंत्रा बाद में ब्राह्मन ने सब कुछ बता दिया आगा ब्राह्मन ही गे एक चक्रिनगर दली वो बराक्षर सिद्धाने उससे भूत आतंग हो गई है इसलिए हम उसे एक गाड़ी अन देना चाहिए और एक मनुष्य देना चाहिए दो भईसे देना चाहिए इस तरह से भूत सारे विचारों को उसके सामने ब्राह्मन ने बताते हैं तब कुंति कहते हैं इतनी थोड़ी विचार के लिए आप इतनी चिंतित हो इस्टो चिक्कविशिक इस्टाक निवुक चिंतित रागी दरा आप नहीं डरना आप वहां कोन जायेगा आपकी तरप से मेरा बेटा यह भीम उस राक्षेस के पास जायेगा कल भोजन की तयारी करो खुशी खुशी शे आप भोजन की तयारी करो कल्मी यह मेरा बेटा उस राक्षेस को भोजनले कर जायेगा नोड़ी इवेन चिन्टे माड़ी बड़ी यल्ला रडी माड़ी नाले नन्न यी मगा इल्ला राक्षेस निगे अन्न वन्न तेगित कोंडो होगतानी इस्टो इकतिय वंदु सारामशोनन मुंदी न घटनी यन्ना नानु मुंदी न आवोदी यल्ली ना निम्ति विस्तनी अधिके नमुच्ची वत्त्यवागी मकला इगा अभ्यासद प्रश्णिगलन ना नोडोना अब ऐसा प्रश्णे ये वाक्षे में उत्तर लिखे पहला प्रश्णा था भकासुर कहां रहता था दूसरा प्रश्णा भीम कोन था भीम और राक्षेस पाठ के लेकर कोन है बचों बताए तयार है ना आप तो देखे पहला प्रश्णा भकासुर कहां रहता था बताए हाँ, भीम कुंति का पुत्र था, भीम और आक्सेस पाट के लेकक कोन है, जो मैंने आपको लेकक परिश्चे में बताया था, कोन है, अच्छा, भीम और आक्सेस पाट के लेकक स्री विश्णु प्रबाकरजी है, भूत खुब आपने इस अब्याश प्रश्ण को किया, और हम और एक प्रश्ण के और तरब जाएंगे, आगे की प्रश्ण के तरब जाएंगे, देखिए बच्चों, अब बैस, निनमली के शब्दों से रिक्तस्तान भरिये, तो बच्चों, वहाँ पर भीम, पहलिया, दानव, अतिति, सहारा, भोज, इस तरह से कुछ शब्दों को व तुम ड्याश बुजा रहे हो, ड्याश को अपने दुख से दुखी नहीं करना चाहिए, पहला प्रश्ण के लिए, पहला उत्र बताएंगे, बच्चों, तुम चले गए तो घर का, हाँ, हाँ, बताओ, हाँ, सहारा ही चला जाएगा, दूसरा प्रश्ण के लिए, तुम ड ड्याश बुजा रहे हो, सही उत्र बताओ, हाँ, तुम पहलिया बुजा रहे हो, अच्चा भूत खूब, तिसरा प्रश्ण के लिए, अतिती को अपने दुख से दुखी नहीं करना चाहिए, भूत अच्चा आपने इन प्रश्णों का जौब दिया, अब आप अनुरुप प्रश्ण के बारे में देखेंगे, तो दे पहला प्रश्ण है, सहरे मादरी का बेटा, भीम ड्याश, भीम मानव भकासुर ड्याश, तीसरा है, अर्दन आरिश्वर, यह एक उपन्यास है, आवारा मसिया ड्याश, दुरियोधन कवरो, भीम ड्याश, और पांचवा है, पा प्रश्ण को आप लिख लिजिए, तो देखेंगे, यहाँ पर ऐसा दिया है, सहरे मांदरी का बेटा है, भीम किसका बेटा है, बताओ, आच्चा, कुंति का बेटा, दुसरा प्रश्ण के लिए, भीम मानव है, भकासुर कोन है, राक्षयस, अर्दन आरिश्वर, एक उपन भूद कूप, दुर्योदन कवरव है तो भीम कोन है, पांडव, पाट पडाना, इस मुहावरे कारता है, सबक्सिकाना, तो भाग्य फूटना, भूरा होना, मकले तुमबा उत्तमुवादन ताई, मदलेडू पदगली की सम्मंधी सिदे, मूर्ने पदके उत्रवन बहाल, तुमबच्चे ना, हिड़ी दिरानिव, हागा दरेनोडी मुंदे, गुर्वकार्यवन बरेद कोली, उसका पूरा नाम भकासूर है, इस नगरी का राजा बड़ा दुरूबल है, भगवान तुमारे बेटे की रक्षा करेगा, बड़ा आजिवादमी है, इनालकु प्रश् को अच्छी तरसे इन सभी हुमारकों को लेकिएगा, आपको धन्यवाद, नमस्ते.